हेलो एवरिवन, हमारे चैनल सूपरस्टार इन्फो में आपका स्वागत है। दोस्तों, टीवी की दुनिया में वैसे तो कई जाने माने चहरे हैं, जिन्हें देखकर फैंस के दिलों की धड़कने बढ़ जाती हैं। लेकिन एक और राइजिंग स्टार है, जिसने दर्शकों के दिलों में अपनी जगह बनानी शुरू कर दी है। इस राइजिंग स्टार का नाम है शृती संजीव चौधरी। इन्हें आप इन दिनों मेरा बालम थानेदार सीरियल में देख रहे हैं। तो दोस्तों, बहुत ही कम उम्र में, एंटरटैन्मेंट की दुनिया में, अपनी जगह बनाने वाली शृती चौधरी की लाइफस्टाइल एंड बायोगरफी के बारे में, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। आपको इनके बारे में बहुत सारी बातें जानने को मिलेंगी। जो शायद आप नहीं जानते हों, तो हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। और अगर आपको भी शृती पसंद हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, तो चलिए, वीडियो स्टार्ट करते इनका फूल नेम है शृती संजीव चौधरी और निकनेम है शृती, प्रोफेशन की बात करें तो ये टीवी एक्ट्रिस हैं। अब बात करते हैं इनकी परसनल लाइफ के बारे में। इनकी डेट ओन अफ बिर्थ है दे 7th of May 2008 और में दो हजार चौबीस में इनकी एज हो ज जोडियक साइन टौरस है, अब जान लेते हैं इनकी फैमिली के बारे में, इनके फादर का नेम संजीव चौधरी है, एंड इनकी मदर का नेम है चीकु चौधरी, इनकी एक सिस्टर भी है जिनका नेम है स्रिष्टि चौधरी, हॉबी की बात करें तो इन्हें स्विमिंग, डांसिंग, ट्रावलिंग and हाइकिंग पसंद है अगर बात करें फिजिकल अपिरेंस की तो इनकी हाइट है एप्रॉक्स 170 सेंटिमीटर यानि की 5 feet 7 inches एप्रॉक्स 50 kg तो चलिए, अब बात करते हैं इनके educational qualification के बारे में तो शृती अभी अपनी schooling studies ही कर रही है तो अब जान लेते हैं इनके career और journey के बारे में शृती बचपन से ही actress बनना चाहती थी इन्होंने अपने social media में as a model commercial products and foods को promote किया है इन्होंने अपना TV debut 2015 में TV serial Ganga से किया जहां पर ये as a child artist नजर आई थी इसके बाद इन्होंने 2022 में GTV के TV serial मैं हूँ अपराजिता में काम किया जहां पर इन्होंने श्वेता तिवारी और मानव गोहिल के साथ आशा सिंग यानि की आशू का किरदार निभाया इसी serial से उन्हें दर्शकों का काफी ज्यादा प्यार मिला और इनकी पॉपुलारिटी भी बढ़ गई और इसी शो के लिए उन्हें जी रिष्टे अवार्ड फॉर बेस्ट डिब्यू आक्ट्रस अवार्ड मिला इसके बाद ये रुकी नहीं और इसी साल इन्होंने कलर्स टीवी के शो फना इश्क में मरजावां में काम किया और शनाया श्रिवास्तव का रोल प्ले किया 2023 में इन्होंने जियो सिनेमा में स्ट्रीमड वेब सीरीज इश्क नेक्स्ट और में काम किया जहां पर इन्होंने यंग मेहर का रोल प्ले किया और अब 2024 से ये नजर आ रही है Colors TV के popular show मेरा बालम थानेदार मे जहां पर ये शगुन पांडे के साथ बुलबुल का lead role play कर रही है तो दोस्तों आपको बुलबुल का किरदार कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और ये भी बताएगा कि आपको शृती का कौन सा सीरियल पसंद आया तो चलिए अब बात करते हैं इनके relationship status के बारे में marital status की बात करें तो ये unmarried है और relationship status की बात करें तो ये अभी single है किसी को date नहीं कर रही है और अपने carrier पर focus कर रही है तो अब बात करते हैं इनके money factor के बारे में salary की बात करें तो ये लगभग 30,000 रुपे पर episode charge करती है और इनकी net worth है approximately 1 करोड रुपे तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो शेयर कर दीजिए और ऐसी ही काफी lifestyle वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है उन्हें देखना न भूले और चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए तो अब हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में तब तक अपना खयाल रखिए